अगर किसी का वजन बढ़ा हुआ रहता है तो उसे high B P, diabetes, heart problem, fatty liver समेत कई समस्याएं घेर लेती हैं। वहीं अगर किसी का वजन मेंटेन रहता है तो उसे आगे चलकर किसी गंभीर बीमारी का खतरा कम हो जाता है। सोशल मीडिया पर इन दिनों एक शख्स की फोटोज काफ़ी वायरल हो रही है, जिसमें उसने अपना इतना वजन कम कर लिया है कि उसे पहचानना तक मुश्किल हो रहा है। अमेरिका के मिसिसिपी के रहने वाले बयालीस साल के निकोलस क्राफ्ट का वजन जून दो हज़ार उन्नीस में दो सौ चौरानबे किलो था, लेकिन एक सौ पैंसठ किलो वजन कम करने के बाद अब उनका वजन एक सौ तीस किलो रह गया है। निकोलस की पहली और अब की फोटो में अंतर साफ-साफ देखा जा सकता है। निकोलस ने इतना वजन कैसे घटाया, इस बारे में चलिए जान लीजिए। बचपन से ही मोटे थे निकोलस। पाँच फीट नौ इंच के निकोलस ने इंटरव्यू के दौरान बताया कि मैं बचपन से ही अपने अधिक वजन से संघर्ष कर रहा हूँ। मैं फिजिकल रूप से एक्टिव नहीं था, इसलिए मेरा इतना अधिक वजन रहा। मेरे अधिक वजन के कारण मैं कोई भी फैमिली फंक्शन में नहीं जा पाता था। मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नहीं जा पाता था। घूमना फिरना मेरे लिए काफ़ी मुश्किल था। मुझे घुटने में दर्द, शरीर में दर्द और सांस लेने में तकलीफ होती थी। निकोलस ने आगे बताया, दो हज़ार उन्नीस में एक डॉक्टर ने मुझसे कहा कि अगर मैंने अपनी हेल्थ पर ध्यान नहीं दिया तो मैं तीन से पाँच साल के अंदर मर जाऊंगा। बस उनकी उस बात ने मुझे एहसास करा दिया कि मुझे अपने तरीके बदलने होंगे, क्योंकि मैं लंबे समय तक जीना चाहता था। वजन कम करने में मेरी दादी का भी काफ़ी योगदान रहा। वह मुझे वेट लॉस के लिए प्रेरित करती थी, लेकिन उनकी दो हज़ार उन्नीस में मृत्यु हो गई। मैं मुझे पतला होता हुआ देखना चाहती थी। मैंने उन्हें वादा किया था कि मैं अपना वजन कम करके रहूंगा। कैसे किया वेट लॉस? निकोलस ने बताया कि वजन कम करने के लिए मैंने स्ट्रिक्ट डाइटिंग की। मैंने बस अपने खाने के तरीके को बदल दिया था और कैलोरी को काउंट करना शुरू कर दिया था। इसके साथ ही मैंने सोडा, तले हुए खाद्य पदार्थ, ब्रेड, पास्ता, चावल और अन्य कार्ब्स को खाने से कट कर दिया था। उसकी जगह फल, सब्जियां और प्रोटीन फूड शामिल किए थे। इसके साथ ही मैं पैदल चलने पर जोर देता था और डंबल से वर्कआउट करता था। वजन कम करने के बाद मेरे शरीर में दर्द नहीं होता, सांस की समस्या दूर हो गई, मैं अधिक एनर्जेटिक महसूस करता हूँ, अधिक कॉन्फिडेंट हूँ। अब मेरे साइज के कपड़े भी मार्केट में मिल जाते हैं। वजन कम करने वाली कोई दवा या सर्जरी नहीं। निकोलस ने बताया कि मैंने वजन कम करने के लिए कोई भी दवा, सर्जरी या अन्य तरीकों का इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने लोगों को सलाह भी दी कि वजन कम करने के लिए कोई भी शॉर्टकट को ना अपनाएं, हमेशा नेचुरल तरीके से ही वजन कम करें। माना कि नेचुरल तरीके से आपको रिजल्ट थोड़े धीरे मिलेंगे, लेकिन वो रिजल्ट लंबे समय तक रहेंगे। मैं अभी अपने वेट लॉस गोल तक नहीं पहुंचा हूं, लेकिन मुझे जानकर अच्छा लगता है कि मेरी कहानी से कई लोग मोटिवेट हो सकते हैं।